Hello friends, how are you? GK 2020 YouTube channel के NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज एक नई टेक्स्ट बुक की हम शुरुआत करने जा रहे हैं और यह टेक्स्ट बुक का फ्रंट पेज इमेज में आप देख सकते हैं और यह कक्षा सात के सामाजिक विज्ञान की भूगोल की टेक्स्ट बुक है जिसका टाइटल है हमारा पर्यावरण। यहाँ पर लिखा है कक्षा सात के लिए भूगोल की पाठ्यपुस्तक, टाइटल है हमारा पर्यावरण और यह टेक्स्ट बुक में पहला अध्याय है पर्यावरण। और पहले अध्याय में पेज नंबर एक से चार पर जो इंफॉर्मेशन दी है उनको बेस बनाते हुए जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल सकते थे उनको शामिल करते हुए वीडियो तैयार किया है। और जो भी स्टूडेंट पहली बार भूगोल यानी कि Geography पढ़ रहे हैं तो उनको यह वीडियो देखना ही चाहिए, क्योंकि पर्यावरण किसको कहते हैं, परितंत्र किसको कहते हैं, ऐसे महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्दों का अर्थ हमें यह अध्याय में समझाया गया है। ओके, तो चलिए यह समझने के लिए यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। सामाजिक विज्ञान कक्षा सात के लिए भूगोल की पाठ्यपुस्तक जिसका टाइटल है हमारा पर्यावरण और पहला अध्याय है पर्यावरण। और यह पूरा अध्याय दोस्तों एक संवाद के रूप में, एक वार्तालाप के रूप में यहाँ दिया गया है। देखो, लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो गई थी। वहीं एक मैदान उनके खेलने के लिए वहां पर था। दोस्तों, लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि स्कूल जा रहा था तो रवि ने देखा कि स्कूल के निकट का जो खेल का मैदान था वहां पर खुदाई हो गई थी। और रवि ने लोगों से पूछा तो लोगों ने बताया कि वहां अनेक फ्लैटों वाली एक बड़ी इमारत बनेगी, मतलब एक अपार्टमेंट खड़ा किया जाएगा। जब रवि को समझ में आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलियों वाला विशाल मैदान अब हमेशा के लिए नष्ट हो चुका है, तो उसकी आंखों से आंसू छलकने लगे। उसने यह बात अपने सहपाठियों को बताई। रवि को मालूम था कि यहाँ पहले मुलायम घास था, गेंदे के फूल थे, यहाँ तितलियां उड़ा करती थी, अब कभी देखने को नहीं मिलेगी। तो रवि की आंखों से आंसू आंसू छलकने लगे और उसने यह बात अपने सहपाठियों को बताई। सुबह की सभा में प्रधानाचार्य मतलब प्रिंसिपल ने भी बहुत उदासी से कहा, देखो कैसे हमारा पर्यावरण बदल रहा है। कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा, पर्यावरण क्या है? तो शिक्षक ने बताया, जो कुछ भी आप अपने आसपास देखते हो वही पर्यावरण है। दोस्तों, यहाँ पर्यावरण का अर्थ स्पष्ट किया गया है। रवि ने शिक्षक से पूछा कि पर्यावरण क्या है, तो शिक्षक ने आंसर दिया कि जो भी आप अपने आसपास देखते हो वह पर्यावरण है। रवि कहने लगा, इसका अर्थ है स्कूल भवन, मेज, कक्षा में रखी कुर्सियां, यहां तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के अंग है।
हाँ, शिक्षक ने कहा, लेकिन जरा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, जैसा कि पर्वत, नदियां, पेड़, प्राणी, ये सभी वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया है, जैसा कि सड़क, कार, कपड़े, किताब आदि। यानी कि यहाँ दोस्तों कुदरती पर्यावरण या तो मानव निर्मित पर्यावरण, दो तरह के पर्यावरण की बात शिक्षक ने कही। एक बार फिर से देखो कि रवि कहने लगा कि इसका अर्थ है स्कूल भवन, मेज, कक्षा में रखी कुर्सियां, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी हमारे पर्यावरण के अंग है। तो शिक्षक ने कहा हाँ, लेकिन जरा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने किया है, जैसे पर्वत, नदियां, पेड़, प्राणी, जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया है, जैसे सड़क, कार, कपड़े, किताब आदि। और दोस्तों यह अध्याय के लास्ट में अभ्यास में कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। इनमें से एक क्वेश्चन यह भी पूछा गया है कि पर्यावरण के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं। तो याद रख लो, पर्यावरण के घटकों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, प्राकृतिक घटक और मानव निर्मित घटक। प्राकृतिक घटक में खनिज, भूमि, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जल, वायु आदि शामिल है, जबकि मानव निर्मित घटक में यातायात के साधन, संचार के साधन, उद्योग, पार्क आदि शामिल है। एक बार फिर से यह पढ़ लो कि पर्यावरण के प्रमुख घटकों को दो भागों में विभाजित किया जाता है, प्राकृतिक घटक, मानव निर्मित घटक। प्राकृतिक घटक कौन कौन से? तो खनिज, भूमि, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जल, वायु आदि। और मानव निर्मित घटक में यातायात के साधन, संचार के साधन, उद्योग, पार्क आदि शामिल है। एक और क्वेश्चन दोस्तों, यह अध्याय के लास्ट में जो अभ्यास दिया गया है उनमें पूछा गया है कि मानव निर्मित पर्यावरण के चार उदाहरण दीजिए। तो मानव निर्मित पर्यावरण के चार एग्जाम्पल फिर से याद रख लो, यातायात के साधन, संचार के माध्यम, तीसरा उद्योग और चौथा पार्क। यह चार मानव निर्मित पर्यावरण के एग्जाम्पल है। ओके, आगे बात करें तो अब दो दो छात्र मिलकर कार्य कीजिए, यानी कि शिक्षक ने अपने छात्रों को पैर में एक वर्क सौंपा है कि अपने निकट बैठे सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव द्वारा निर्मित वस्तुओं की सूची बनाइए। क्या करना है छात्रों को? दो दो में पैर बनकर एक लिस्ट बनानी है और यह प्राकृतिक वस्तुएं कौन-कौन सी है और मानव द्वारा निर्मित वस्तुएं कौन-कौन सी, उनकी एक पूरी लिस्ट बनाने का वर्क टीचर ने अपने छात्रों को सौंपा। तो रवि, परमजीत, जेसी, मुस्तफ़ा, आशा सभी यह सूची बनाने के लिए उत्सुक थे।
इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? तो शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी जरूरतों के कारण होता है, ये दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती है। दोस्तों, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? तो उसके पीछे की वजह टीचर ने क्या बताई? शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसा हमारी जरूरतों के कारण होता है, ये दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? तो हमारा आंसर होना चाहिए, हमारी जरूरतों के कारण हमारा पर्यावरण बदल रहा है। पर्यावरण हमारे जीवन का मूल आधार है। यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। क्या पर्यावरण हमारे जीवन का मूल आधार है? यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। मानव इस प्राकृतिक पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? तो देखो, कार का धुआं वायु को प्रदूषित करता है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है। मानव कार, मिल, कारखानों एवं बर्तनों का निर्माण करता है। इस प्रकार से मानव प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन करता है। एक बार फिर से यहाँ से पढ़ लो कि पर्यावरण हमारे जीवन का मूल आधार है। यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए पानी, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है। और मानव इस प्राकृतिक पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? तो कार का धुआं वायु को प्रदूषित करता है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन को बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि पर कारखानों का निर्माण होता है। मानव कार, मिल, कारखानों एवं बर्तनों का निर्माण करता है। इस प्रकार से मानव प्राकृतिक पर्यावरण में परिवर्तन करता है। आंसर बताइए, हमारे जीवन का मूल आधार क्या है? तो हमारे जीवन का मूल आधार है पर्यावरण, और पर्यावरण में ही जल, पृथ्वी, वातावरण शामिल हो जाते हैं। तो हमारे जीवन का मूल आधार है पर्यावरण। इसीलिए हम प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन करते हैं और कभी-कभी उसे नष्ट भी कर देते हैं। दोस्तों, रवि ने शुरू में ही बताया कि जो लंबी छुट्टियों के बाद वह स्कूल जा रहा था तो एक हरा भरा मैदान था, वहां पर एक अपार्टमेंट खड़ा किया जा रहा था। तो इसीलिए हम प्राकृतिक वातावरणों में परिवर्तन करते हैं और कभी-कभी उसे नष्ट भी कर देते हैं। ऊपर के वार्तालाप से आप समझ गए होंगे कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं। तो दोस्तों, एक बार फिर से यहाँ अर्थ स्पष्ट किया गया।
वार्तालाप के जरिए यह पर्यावरण का अर्थ स्पष्ट किया गया है कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। यदि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा, पूछ लिया जाए, कक्षा सात के बच्चों के लिए मैं कह रहा हूँ कि पर्यावरण किसको कहते हैं, तो आपको लिखना चाहिए कि किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएं एवं प्रकृति को पर्यावरण कहते हैं। और यह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण है। क्या दोस्तों, यह जो पर्यावरण है वह प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण होता है। प्राकृतिक पर्यावरण में पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवीय एवं अजीवीय दोनों परिस्थितियां सम्मिलित है, जबकि मानवीय पर्यावरण में मानव की परस्पर क्रियाएं, उनकी गतिविधियां एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएं सम्मिलित है। तो दोस्तों, हमें याद रख लेना चाहिए कि प्राकृतिक एवं मानव निर्मित परिघटनाओं का मिश्रण यानी कि पर्यावरण और प्राकृतिक पर्यावरण में क्या-क्या शामिल है, तो पृथ्वी पर पाई जाने वाली जीवीय एवं अजीवीय दोनों परिस्थितियां सम्मिलित है, जबकि मानवीय पर्यावरण में मानव की परस्पर क्रियाएं, उनकी गतिविधियां एवं उनके द्वारा बनाई गई रचनाएं सम्मिलित है। एग्जाम्पल के तौर पर कोई फर्नीचर, तो फर्नीचर कौन बनाता है? इंसान बनाता है, तो यह मानव निर्मित पर्यावरण का एग्जाम्पल है। लेकिन किसी पेड़ की बात आए तो पेड़ प्रकृति का निर्माण है, तो यह प्राकृतिक संसाधन हम कह सकते हैं। और दोस्तों, जीवीय में सजीव प्राणियों का संसार जैसा कि पादप एवं जंतु, तो अजीवीय में निर्जीव पदार्थों का संसार जैसा कि स्थल। एक बार फिर से पढ़ लो कि जीवीय में सजीव प्राणियों का संसार शामिल है, एग्जाम्पल के तौर पर पादप एवं जंतु, तो अजीवीय में निर्जीव पदार्थों का संसार शामिल है, एग्जाम्पल के तौर पर कोई स्थल या फर्नीचर। और आगे पर प्राकृतिक पर्यावरण की बात करें तो प्राकृतिक पर्यावरण किसको कहते हैं? भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु मिलकर प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण किसको मिलकर बनता है? भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे और जीव जंतु मिलकर यह प्राकृतिक पर्यावरण बनाते हैं। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल एवं जैवमंडल से आप पहले से ही परिचित होंगे। आइए अब हम इनके संबंध में कुछ और तथ्यों की जानकारी प्राप्त करें। तो सबसे पहले स्थल मंडल के बारे में हम जानकारी प्राप्त करें। पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी परत को स्थल मंडल कहते हैं। क्या हमारी पृथ्वी की ठोस ऊपरी जो परत है उसे कहते हैं स्थल मंडल, और यह चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है। क्या यह स्थल मंडल चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है एवं मिट्टी की पतली परत से यह ढका होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि जैसी विभिन्न स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है।
यह सभी स्थलाकृतियां महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती है। जी हाँ दोस्तों, महासागर की जो सतह होती है तो सतह में भी पहाड़, पठार, मैदान, घाटी वो पाई जाती है। एक बार फिर से पढ़ लो स्थल मंडल के बारे में कि पृथ्वी की ठोस परपटी या कठोर ऊपरी परत को स्थल मंडल कहते हैं। यह चट्टानों एवं खनिजों से बना होता है एवं मिट्टी की पतली परत से ढका होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि जैसी विभिन्न स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है। यह स्थलाकृतियां महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती है। स्थल मंडल वह क्षेत्र है जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता है और यह खनिज संपदा का भी एक स्रोत है। दोस्तों, स्थल मंडल हमारे लिए क्या मायने रखता है? तो स्थल मंडल वह क्षेत्र है जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता है और यह खनिज संपदा का भी एक स्रोत है। यह स्थल मंडल खनिज संपदा कहाँ से पाई जाती है? स्थल मंडल में से पाई जाती है। और जल के क्षेत्र को जल मंडल कहते हैं। क्या? यह जल के क्षेत्र को जल मंडल कहते हैं। यह जल के विभिन्न स्रोतों जैसा कि नदी, झील, समुद्र, महासागर आदि जैसे विभिन्न जलाशयों से मिलकर यह जल मंडल बनता है और यह सभी प्राणियों के लिए आवश्यक है। हम सब पानी का इस्तेमाल विभिन्न कार्यों में करते हैं, तो याद रखना जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं <clears throat> और यह जल के विभिन्न स्रोतों जैसे नदी, झील, समुद्र, महासागर आदि जैसे विभिन्न जलाशयों से मिलकर यह जलमंडल बनता है और यह सभी प्राणियों के लिए आवश्यक भी है। पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। क्या? पृथ्वी के चारों ओर फैली यह वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है, यानी कि यह पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है और यह सूर्य की झुलसाने वाली गर्मी एवं हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करता है। सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायोलेट जैसी हानिकारक किरणों से यह हमारी रक्षा करता है हमारा यह वायुमंडल। ओके, और इसमें कई प्रकार की गैस, धूलकण एवं जल वाष्प उपस्थित रहते हैं। दोस्तों, यह हमारे जो वायुमंडल है, वायुमंडल में गैस, धूलकण एवं जल वाष्प उपस्थित रहते हैं और वायुमंडल में परिवर्तन होने से मौसम एवं जलवायु में परिवर्तन होता है। जैसा कि वर्तमान में ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, तो यह उनके पीछे की यह वजह है।
पादप एवं जीव जंतु मिलकर जैव मंडल या सजीव संसार का निर्माण करते हैं। क्या दोस्तों? पादप एवं जीव जंतु मिलकर जैव मंडल यानी कि सजीव संसार का निर्माण करते हैं। और यह पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है जहां स्थल, जल एवं वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्थल में भी, जल में भी और वायु में भी सजीव बसते हैं, तीनों को मिलकर यह जीवन संभव बनाता है। क्या? यह जैव मंडल। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और मजेदार क्वेश्चन, आंसर बताइए। पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी की ठोस पर्पटी या कठोर ऊपरी परत को कहते हैं स्थल मंडल। सही आंसर ऑप्शन सी। और निम्नलिखित स्तंभों को मिलाकर सही जोड़ बनाइए। चलो बताओ किसको किसके साथ जोड़ूं? सबसे पहले जो हमें पता है वहां से जोड़ते हैं वायुमंडल। वायुमंडल पृथ्वी को घेरने वाली वायु की चादर। क्या? पृथ्वी को घेरने वाली वायु की चादर, इसे बोलते हैं वायुमंडल। ओके, वायुमंडल के साथ जोड़ना है। सही बोला लेकिन गलत जोड़ दिया। वायुमंडल पृथ्वी को घेरने वाली वायु की चादर, इसे बोलते हैं वायुमंडल। जलमंडल जलीय क्षेत्र को बोलते हैं जलमंडल। जैवमंडल, तो जैवमंडल किसको बोलते हैं? वह संकीर्ण क्षेत्र जहां स्थल, जल एवं वायु पारस्परिक क्रिया करते हैं, इसे बोलते हैं जैवमंडल। और पर्यावरण, पर्यावरण हमारे आसपास का जो क्षेत्र है वो पर्यावरण कहलाता है। तो यह सही जोड़ मैंने मिला दी, आपने भी इसी तरह मिलाई। ओके, आगे बात करें तो शब्द उत्पत्ति। आगे दोस्तों पर्यावरण शब्द का अर्थ स्पष्ट किया गया है कि पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। पर्यावरण यानी कि Environment शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर या एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। क्या? यह पर्यावरण यानी कि Environment शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द एनवायरोनेर या एनवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस। यहाँ से एक क्वेश्चन भी बन सकता है कि Environment शब्द की उत्पत्ति निम्न में से किस भाषा से हुई है? तो यह शब्द की उत्पत्ति हुई है फ्रेंच भाषा से। आगे आओ कुछ करके सीखे। दोस्तों यह शीर्षक से कुछ महत्वपूर्ण बातें बच्चों को सिखाने के लिए एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग को प्रोत्साहित किया गया है। और दोस्तों एक साइकोलॉजी का सिद्धांत भी है कि मैंने सुना, मैं भूल गया, मैंने देखा कुछ याद रहा, लेकिन मैंने कुछ करके देखा, मैंने महसूस किया तो लंबे अरसे तक याद रहा। यानी कि एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग को यह अध्याय में सबसे पहले शामिल किया गया है और पूरी टेक्स्ट बुक में आओ कुछ करके सीखे यहाँ बच्चों को कुछ करने के लिए कहा गया है। देखो अपने आसपास के स्थल को देखिए और आपके पड़ोस में भूमि का उपयोग किस किस प्रकार हो रहा है उसकी सूची बनाइए। यानी कि बच्चों को एक लिस्ट तैयार करनी है कि अपने आसपास जो भूमि है उनका इस्तेमाल कौन-कौन से कार्यों के लिए किया जाता है। आओ कुछ करके सीखे। एक और एक्टिविटी बच्चों को यहाँ दी गई है कि अपने घर एवं स्कूल में आप जो पानी उपयोग करते हैं वह कहाँ से आता है। हमारे दैनिक जीवन में पानी के विभिन्न उपयोग की सूची बनाइए। क्या आपने किसी को पानी व्यर्थ करते देखा है और वो कैसे पानी को व्यर्थ कर रहा है? यानी कि बच्चों को यहाँ एक और एक्टिविटी सौंपी गई है कि आप स्कूल एवं घर में पानी का जो उपयोग करते हैं तो कौन-कौन से कार्यों में पानी का इस्तेमाल करते हैं और क्या आपने किसी को पानी व्यर्थ करते देखा है तो उनका नाम भी दे बताइए और नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं कि आपने किसी को पानी का व्यर्थ उपयोग करते हुए देखा है। आओ कुछ करके सीखे। यह तीसरी एक्टिविटी दी गई है कि स्कूल जाते समय आसमान को देखें। आप जब स्कूल जा रहे हैं तो आप आसमान को देखें, ध्यान दें कि दिन कैसा है, वर्षा हो रही है यानी कि बारिश हो रही है, आसमान में बादल है, तेज धूप है या कोहरा इत्यादि। यानी कि आप जब स्कूल जा रहे हैं तो आपको आसमान को देखना है और आसमान कैसा है, बारिश हो रही है, आसमान में बादल दिखाई दे रहे हैं, धूप है, छांव है, कोहरा है इत्यादि। और शब्दावली में पारितंत्र का अर्थ स्पष्ट किया गया है, यह हमें याद रख लेना चाहिए कि वह तंत्र जिसमें समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ तथा पर्यावरण के उन भौतिक एवं रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं जिसमें वे निवास करते हैं, ये सब ऊर्जा और पदार्थ के स्थानांतरण द्वारा संबंध है। तो यह पारितंत्र का अर्थ यानी कि इकोसिस्टम किसको कहते हैं? वह तंत्र जिसमें समस्त जीवधारी आपस में एक दूसरे के साथ तथा पर्यावरण के उन भौतिक एवं रासायनिक कारकों के साथ परस्पर क्रिया करते हैं जिसमें वे निवास करते हैं, ये सब ऊर्जा और पदार्थ के स्थानांतरण द्वारा संबंध है। दोस्तों एक और क्वेश्चन यहाँ अभ्यास में रखा गया है कि इनमें से कौन सा प्राकृतिक परितंत्र नहीं है। तो इनमें से कौन सा प्राकृतिक परितंत्र नहीं है, तो इसका सही आंसर बनेगा ताल प्राकृतिक परितंत्र नहीं है। आंसर बनता है ऑप्शन दो। और कुछ करके सीखे, यानी कि एक एक्टिविटी और भी दी गई है कि कहानी के बच्चों की तरह आप भी अपने पर्यावरणीय स्थान का चित्र या फोटो लाइए। यानी कि आप जहां पर निवास करते हैं, आपके आसपास का जो परितंत्र है, पर्यावरण है, वो कैसा दिखता है, उनका एक पेंटिंग आपको बनाकर अपने शिक्षक को बताना है। ओके, यहाँ वीडियो को खत्म करते हैं। कल हमारा यह पहला अध्याय खत्म हो जाएगा, यानी कि यह पहले पार्ट में हमने आधी मंजिल तय की है, आधी मंजिल हम कल तय करेंगे, यानी कि कल हमारा पहला अध्याय खत्म हो जाएगा। ओके, ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और आपको Geography में जो मैं समझा रहा हूँ वो आपके दिमाग में बैठ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें। आपके दोस्तों को यह वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। टेक केयर एंड जय हिंद।